नमस्कार साथियों, मैं इंजीनियर देवेंद्र आप सभी का राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान ballia में स्वागत करता हूं। गवर्नमेंट ITI ballia में रोजगार एवं स्वरोजगार मेले का आयोजन दिनांक 21 फरवरी 2023 दिन मंगलवार को किया जा रहा है। यानी कि ऐसे अभ्यर्थी जो देश के मल्टीनेशनल कंपनीज में रोजगार पाना चाहते हैं, apprentice करना चाहते हैं, या ऐसे अभ्यर्थी जो खुद का बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं, उन सभी के लिए एक सुनहरा मौका सरकार देने जा रही है, जिसका नाम है प्रधानमंत्री रोजगार योजना एवं मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना। प्रधानमंत्री रोजगार योजना का उद्देश्य क्या है, इस बारे में जान लेते हैं कि इस योजना का मुख्य उद्देश्य देश के बेरोजगार युवाओं को ऋण प्रदान करने, स्वयं व्यवसाय शुरू करने की मदद करना तथा इस योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य देश में बढ़ रही बेरोजगारी को कम करना। पीएम रोजगार योजना 2023 के तहत प्रधानमंत्री चाहते हैं कि देश के शिक्षित युवाओं को उन्नति की ओर लेके जाया जाए। इस योजना के तहत प्रधानमंत्री चाहते हैं कि देश से भूखमरी मिटे एवं बेरोजगार युवाओं को मदद प्रदान किया जा सके। इस प्रधानमंत्री रोजगार योजना के तहत 1 लाख से लेकर के 50 लाख तक का वित्तीय ऋण जो है प्रदान किया जाता है कम से कम ब्याज पर। इस बारे में अधिक जानकारी आपको मेले के दिन खादी तथा ग्रामोद्योग विभाग के अधिकारी उपस्थित रहेंगे, वो काफ़ी अच्छे तरीके से बताएंगे कि कैसे ऋण आपको प्रदान मिलेगा, कि किन शर्तों के तहत ऋण बैंक के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा, उसकी क्या पात्रता रहेगी तथा सेम जो मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना है इसके तहत भी कैसे आपको कम से कम ब्याज पर आप सभी उद्यमियों को कैसे ऋण बैंकों के द्वारा मुहैया कराया जाए कराया जाएगा, इस बारे में खादी तथा ग्रामोद्योग विभाग के अधिकारी गवर्नमेंट ITI ballia में उपस्थित रहेंगे, जिनसे आप सीधे संपर्क करके उनसे जान सकते हैं कि किन शर्तों के तहत आप सभी को ऋण मुहैया कराया जाएगा और आप कैसे अपने रोजगार को वित्तीय सहायता लेकर के शुरू कर सकते हैं। अब आइए चलते हैं चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की तरफ और जानते हैं कि इस दिन रोजगार और apprentice देने के लिए कौन-कौन सी कंपनियां गवर्नमेंट ITI ballia में प्रतिभाग कर रही हैं। रोजगार मेले में प्रतिभाग करने वाली कंपनियों की सूची। पहले नंबर की जो कंपनी है जय भारत मारुति लिमिटेड, ये ऑटोमोबाइल पार्ट्स बनाती है। इसका एड्रेस है बिठलपुर, अहमदाबाद, गुजरात की ये कंपनी है। आपको सैलरी कितना देगी तो उन्नीस हज़ार रुपये सीटीसी है इसका, 12 घंटे काम करा के। इसमें योग्यता है आईटीआई पास और स्कीम का नाम है रोजगार, यानी कि रोजगार देने के लिए कंपनी जय भारत मारुति लिमिटेड आ रही है। दूसरी नंबर की जो कंपनी है Dixon technology India limited, manufacturing of electronics, home appliances, mobile phones, wearable devices, LED light, CCTV ETC। ये नोएडा की कंपनी है।
नौ हज़ार सात सौ सैंतालीस रुपये ये टेंथ और ट्वेल्थ पास के बच्चों को देगी। दस हज़ार सात सौ सत्रह रुपये आईटीआई के स्टूडेंट्स को और बारह हज़ार पाँच रुपये डिप्लोमा के लिए देने वाली है। इसमें योग्यता जो है दसवीं, बारहवीं ITI, diploma, electronics, electrical, fitter trade, और ये केवल मेल कैंडिडेट्स को लेगी, यानी कि इसमें फीमेल कैंडिडेट जो है एलिजिबल नहीं है। ये भी कंपनी रोजगार देने के लिए आ रही है। तीसरी नंबर की जो कंपनी है GKB hitech lenses precision optics, address है इसका गोवा की, यानी कि ये लेंस बनाती है कंपनी, गोवा बेस्ड कंपनी है। ये रोजगार देने आ रही है। इसका सैलरी पैकेज जो है ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये से चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये है। प्लस इसकी खास बात ये है कि इसमें ओटी जो है डबल मिलने वाला है, यानी कि आप एक घंटा काम करेंगे तो आपको दो घंटे का पे आउट किया जाएगा। इसकी योग्यता है टेंथ, ट्वेल्थ, आईटीआई, पॉलिटेक्निक और ग्रेजुएट। ये कंपनी भी रोजगार देने के लिए आ रही है। चौथी नंबर की जो कंपनी है लावा इंटरनेशनल, इसका एड्रेस है नोएडा सेक्टर 62 उत्तर प्रदेश। इस कंपनी में प्रतिभाग करने के लिए आपकी योग्यता जो है टेंथ होनी चाहिए, आईटीआई होनी चाहिए, ट्वेल्थ होनी चाहिए, ठीक है। और ये अप्रेंटिसशिप के लिए आई हुई है कंपनी और रोजगार दोनों के लिए आई हुई है। इसमें टेंथ वालों को नौ हज़ार रुपये प्लस तीन साल डिप्लोमा इन वोकेशनल ट्रेनिंग और ट्वेल्थ पास एंड आईटीआई के लिए नौ हज़ार रुपये plus three years degree course. For ITI pass मतलब आईटीआई के स्टूडेंट्स के लिए दस हज़ार प्लस एक साल का अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग। पाँचवें नंबर की जो कंपनी है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी, इस कंपनी में स्टाइपेंड जो है बारह हज़ार रुपये से लेकर पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये तक है। इस आईटीआई के जितने भी ट्रेड हैं सारे ट्रेड एलिजिबल है इसके लिए। ये भी apprentice कराएगी तीन साल के लिए। छठे नंबर की जो कंपनी है मुंजल मुंजल सोआ लिमिटेड, हीरो ग्रुप की कंपनी है, सेक्टर अठारह में गुड़गांव में स्थित है, हरियाणा में। इसका सैलरी पैकेज जो है दस हज़ार दो सौ रुपये पर प्रति मंथ आठ घंटे के लिए प्लस ओवर टाइम अस्सी रुपये प्रति घंटा, दस हज़ार सात सौ रुपये फॉर डिप्लोमा मैकेनिकल प्रोडक्शन और इलेक्ट्रिकल। इसकी एलिजिबिलिटी है twelfth ITI pass, fitter, electrical, welder, machinist, painter. ये कंपनी जो है अप्रेंटिसशिप के लिए आएगी, छः महीने से लेकर के छत्तीस महीने तक इसका अप्रेंटिसशिप का पीरियड रहेगा। इसके बाद से जो कंपनी है सातवें नंबर पे Dana Anand Dana Anand India private limited Pune की कंपनी है, पुणे महाराष्ट्र की कंपनी है। पहले साल में तेरह हज़ार पाँच सौ रुपया देगी, दूसरे साल में चौदह पाँच सौ देगी। इसके बाद से इसमें जो योग्यता है इस कंपनी में जाने के लिए वो डिप्लोमा मैकेनिकल है या आईटीआई के जितने भी मैकेनिकल ग्रुप के ट्रेड हैं जैसे कि फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट, आरएसी, इन सब ट्रेड के अभ्यर्थी जो है एलिजिबल हैं और ये apprentice दो साल के लिए कराएगी। आठवें नंबर की जो कंपनी है वो United Office System Private Limited Ambargaon Valsad Gujarat की कंपनी है। ये सोलह हज़ार छः सौ उनचास रुपया प्रति महीने देगी।
और एक साल के बाद 10 से 15 परसेंट का इंक्रीमेंट देगी, यानी कि पंद्रह सौ रुपये का इसमें और इंक्रीमेंट हो जाएगा। इस कंपनी में यदि आप जाना चाहते हैं तो आपकी योग्यता जो है दसवीं पास होने चाहिए, बारहवीं पास होने चाहिए, आईटीआई फिटर इलेक्ट्रीशियन और diploma in mechanical only fresher, माने केवल फ्रेशर कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं। इसमें एज जो है अठारह से पच्चीस साल की है। apprentice जो है एक साल के लिए ये भी कराने वाली है कंपनी। इसके बाद से नौवें नंबर की जो कंपनी है Haldex India private limited, Nashik Maharashtra की कंपनी है। पहले साल में तेरह सौ पाँच सौ, तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये देगी, दूसरे साल में चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये देगी। इसके लिए भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आईटीआई पास होना चाहिए, ये भी apprentice के लिए ले जाएगी दो साल के लिए। दसवें नंबर की जो कंपनी है अंबर पर Technoplast India private limited, Kasana village, greater Noida, Uttar Pradesh. ये ग्रेटर नोएडा की, ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश की कंपनी है, जिसमें स्टाइपेंड जो है दस हज़ार सात सौ सत्तर रुपये प्रति महीने मिलेगा और इसके लिए आपकी जो योग्यता है वो आईटीआई पास होनी चाहिए और उम्र 18 से 30 वर्ष तक होना चाहिए। ये भी कंपनी apprentice जो है एक साल के लिए कराएगी। तो आई थिंक आप सभी लोग इन कंपनियों के बारे में अवेयर हो गए होंगे। इसका आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और आपको डेट जैसे कि बता ही दिया हूँ, 21 फरवरी 2023 को गवर्नमेंट आईटीआई ballia में आ जाना है अपना सभी डॉक्यूमेंट लेकर के। वो आप चाहें कंपनी में, कंपनियों में जाने के लिए या कंपनियों में apprentice रोजगार पाने के लिए या स्वरोजगार के लिए आना चाहते हैं तो यहाँ पर खादी ग्रामोद्योग विभाग के लोग भी रहेंगे, जहाँ पर आप स्वरोजगार के लिए उनसे विधिवत डिटेल में जान सकते हैं। धन्यवाद।